पहले अमेरिका ने इरान के जनरल को मारा फिर इरान ने किया अमेरिकी ठीकानों पर हमला वार और फलटवार से दहशत में आ गई दुनिया फिर सामने आये ट्रम्प और अमन का दिया पैगांग इरान और अमेरिका की बीच लगभग 15 दिनों तक जो तलवारें खिची थी उसमें दोनों एक दूसरे पर लगातार हमले करते रहें इस तना तनी में जब अमेरिका ने इरान के जनरल कासिम सुलिमानी को खत्म किया तो ये तैय माना जा रहा था कि अब दुनिया में एक और जंग छिड़ने वाली है इरान की जनता के गुस्से ने जंग का खौफ और बढ़ा दिया अमरीका को माफी यानि अपने गुनाहों के इजाले पर आमादा किया जाए जनरल की मौत का बदला लेने की कसम खा चुके इरान ने इराक में अमरीकी ठीकानों पर हमला बोल दिया एक के बाद एक 22 मिसाइलों से इराक में दो अमरीकी एयर बेस को निशाना बनाया गया इरान के इस पलटवार से विश्वयुद्ध का संकट और गहरा गया अब इंतिसार अमरीका के अगले वार का था लेकिन अमरीकी राष्रपती ने जंग के देहकते शोलों को ठंधा करना ही बैतर संजा इराक में अमरीकी एयर बेस पर हुए हमले के बाद टरम्प के इस बयान से पूरी दुनिया ने राहत की सांस ली ये महसूस हुआ कि इरान और अमरीका के बीच खिची तलवार वापस मयान में चली गई है ट्रम्प के संदेश को ये भी माना गया कि इस से एरान और अमरीका एक बार फिर बाचीत के लिए आ गया सकते हैं इरान के हमले और ट्रम्प के नरम पड़े तेवर से दुनिया का एक बड़ा तपका ये जरूर मान रहा है कि जंग के बादल फिलहाल छट गए हैं और अमन की नए सुबह हो चुकी है लेकिन आने वाले वक्त में ऐसा ही होगा इसकी कोई गैरंटी नहीं ले सकता कहा तो ये भी जा रहा है कि अब एक ऐसी जंग भी छीड सकती है जिसका कोई अन्थी नहीं और अमन के पैगाम से एरान और अमरीका के बीच अमन कायम होना शायद मुश्किल नजर आता है क्योंकि जनरल खासिम सुलिमानी का मारा जाना एदान के लिए बहुत बड़ा जटका है और ये एरान की साह को भी तागदार करता है एरान के लिए सुलिमानी की मौत को भूला पाना या अमरीका को माफ कर पाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है क्योंकि ट्रम्प के बयान के बाद भी इरान में अपना रुख नहीं बदला और ट्रम्प के बयान के कुछ देर बाद ही उसने इराग में रॉकेट दागे ये इरान के दागे गए रॉकेट हैं जो इराग के ग्रीन जोन में गिरे हैं ग्रीन जोन वही लाका है जहां अमेरीका का दूतावास और उसके कई बड़े ठीकाने है जाहिर है एरान का निशाना अमेरीका ही था यानी टरम्प के बयान के बाद भी एरान ने हमले नहीं रोके हैं और वो जुबानी जंग में भी पीछे नहीं एरान के राश्रुफती रे यहाता कहदिया है की वो अमेरीका को कारी देशों से बाहर करेंगे दस्त सुलीमानी अज़ीज मारा उन्हा गड़ करदें व दस्त अज़ीजश रो दर कनार जनाज़श शुमा दर फील्म हा दर अक्स हा दीदीद तरम के बयान के बाद इरान के रुख से ये तो साफ है की वो चुप नहीं बैटने वाला सवाल यह है की अब वो क्या करेगा और उससे अमेरीका को किस तरह का नुकसान हो सकता है नमसकार मैं हूं गाईती शर्मा अमेरिका के राश्पती डोनाल ट्रम्प के बयान के बाद ये माना गया कि इरान और अमेरिका के बीच चल रही तनातनी कम होगी लेकिन इरान के ताजा रुख को देखते हुए ऐसा नहीं लगता है इरान की सरकार ही नहीं बलकि जुनिता भी जनरल कासिन सुलेमानी की मौत का बदला लेने के लिए इसकदर बेताब है कि फिलाल अमेरिका पर इरान के हमले रुकने की कोई सूरत नहीं बन रही है ऐसे में हालात ये बन रहे हैं कि दोनों देशों की सीधी जंग होने के बजाए एक ऐसी जंग छड़ सकती है जिसका कोई आंत ही ना हो इससे भारत की चिंता भी बढ़ गई है जिसे लेकर रक्षामंती राजनाथ सिंग ने अमेरिका और जापान के रक्षामंतियों से बागचीत की है सीरही जंग में कूदने से बचा अमेरिका पिर भी कम नहीं हुआ है इरान का गुस्सा ड्रप के बयान के बाद इरान में लागे रॉकेट नहीं ठंडी हुई है इरान के बदले की आख इरान की जनता का ये गुस्सा बता रहा है कि अमेरिका और इरान की लड़ाई में फिलहाल ब्रेक नहीं लगने वाली है जनरल सुलिमानी की मौत का बदला लेने के लिए इरान ने अमेरिकी ठीकानों पर मिसाइल जरूर बरसा है लेकिन अमेरिका के मुताबिक उस हमले में उनका कोई सैनिक नहीं मारा गया No Americans were harmed in last night's attack by the Iranian regime We suffered no casualties, all of our soldiers are safe and only minimal damage was sustained at our military basis Our great American forces are prepared for anything Trump के इस ऐलान के बाद एरान पर इस बात का दबाव बढ़ गया है कि वो अपने जनरल की मौत का बदला ले क्योंकि सरकार से इस बदले की मांग जनता कर रही है, वो भी पूरी दाकत रही है We will avenge your general's death, he was not just an individual but a whole country They did not just kill one person, they killed the country Iran ने अमरीकी ठीकानों पर हमले के बाद ये दावा जरूर किया है कि उसने अमरीका के 80 सैनिक मारे हैं लेकिन अब उसका दावा कमजोर पड़ रहा है और उस पर जनरल की मौत का बदला लेने का दबाव फिर बढ़ गया है इरान का जो हमला था वो इसी लिए था उन्होंने अपनी जनता को दिखा दिया कि हम हमला कर सकते हैं और साथी साथ अमरीका को भी एक संकेत दे दिये कि हमारे पास वो शमता है कि हम चाहें तो उनके बेसों को मार गिरा सकते हैं माना जा रहा है कि एरान अब अमरीका के खिलाव जंग का एक ऐसा सिलसला शुरू कर सकता है जिसका कोई अन्थी ना और इसके संकेत एरान के राश्रुपती हसन रूहानी ने भी दिये हसन रुहानी के इस बयान के बाद माना जा रहा है कि अब इरान अमरीका के खिलाफ सीधी जंग छेड़ने के बज़ाए ऐसे हमले की शुरुआत करेगा जिस से अमरीका को छोटे छोटे जखम दिये जा सके जानकारों के मताबिक इरान खारी देशों में अमरीका को नुकसान पहुचा सकता है वो अमरीका के दस्तों में छोटे छोटे हमले कर सकता है इसके लिए वो सुलिमानी के वफदारों का इस्तमाल कर सकता है और सुलिमानी की नेटवर्क का इस्तमाल करके अमरीकी फोजों पर ह पॉकेट का इस्तमाल हो सकता है। वो अमेरिका के खिलाफ हिजबुला जैसे संगठरों का इस्तमाल भी कर सकता है। और जासुसों का एक बड़ा निट्वर्क। साथी अरब देशों में उनके चाहने वालों की भी कमी नहीं थी। ऐसे में ये लोग भी अब सुलिमानी की मौत का बदला लेने के लिए जंग छेड़ सकते हैं। और इरान इनके पीछे मजबूती से खड़ा होगा। अमेरिका के राज्ट्रोपती डॉनल्ड ट्रम बार बार चनरल सुलिमानी को मारने के फैसले को जायस ठहरा रहे हैं। ये मिसाइल हमले के बाद भी अपने बयान में ट्रम्प ने सुलिमानी को आतंक वादी बताया। और कहा कि अमेरिका को ये काम बहुत पहले कर देना चाहिए था। ड्रम्प भले ही सुलिमानी को मारने के फैसले को सही ठहरा रहे हूँ। लेकिन जानकारों का मानना है कि सुलिमानी को मारने का फैसला उन्होंने जल्दबाजी में लिया है और इसके नतीजे गंभीर हो सकते हैं। अमरीका ने सुलिमानी को मारने का फैसला ऐसे वक्त में लिया है जब इराग की संसत में ये प्रस्ताव पारित हुआ है कि अमरीका की फाज फोरान इराग छोड़कर अपने देश वापस लोगे है। लेकिन अमरीका फिलहाल इराग छोड़ने के लिए तयार नहीं है क्योंकि इससे उसकी साख को करारा धक्का लगेगा। अमरीका फिलहाल इराग छोड़ने को राजी नहीं है। अमेरिका तिलहाल इराक छोड़ने को राजी नहीं लेकिन सुलिमानी की मौत के बाद उसके लिए इराक में खुद को मजबूती से बनाए रखना और मुश्किल हो गया है क्योंकि अब इराक के साथ सुलिमानी के चाहने वाले भी अमेरिका के रास्ते में रोड़ा बनेंगे इरान के दावे को खारच कर दिया सवाल ये कि इरान ने जब अमेरिका के सैने ठिकाने पर एक साथ बाइस मिसाइल दागी तो सैनी कैसे बचुए जन्रल सुलिमानी की मौत का पदला लेने के लिए इरान ने इराक में अमेरीका के दो सबसे बड़े सैन अड़ों को निशाना बना कर हमला कि जिसमें सबसे बड़ा हमला अनवर प्रांथ के अल-असद एरबेस पर हुआ इसकसाद एरान ने इराक के एरबेल शहर में भी अमेरीका के सैन ठीकानो बर मिसाल दागी इसमले के बाद एरान ने इलन किया कि उसने अमेरीका के असी सैनीको को मारा हुआर अमेरीका के अल-असद एरबेस को तबाह कर दिया असावत मुशक हाग सपाह पासदारान बे मनातिक हसास पाइगाह एनल असद वा कुश्ट शदन हद अगल 80 नफर अज़ अज़ामियान तरॉरिस्त अमरीकाईी बर असास इतलाइत मनावे मुष्थ इरान के इसदावे के बाद अमरीका के राश्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प सामने है और उन्होंने ऐलान किया कि इरान के हमले में अमरीका का एक भी सैनिक नहीं मारा गया है और एर बेस को भी हल्का नुपसान ही हुआ है सवाल यह है कि इरान के एक साथ 22 मिसाइल दागने के बावजूद अमरीका को कोई बड़ा नुकसान क्यों नहीं हुआ इसके पीछे एक हैरान करने वाली कहानी है दरसल इरान ने हमले से पहले इराक को अलर्ट किया था इरान का मकसद इराक को नुकसान पहुचाना नहीं था लेकिन इराक ने इस हमले की जानकारी अमरीका को पहुचा दी इसके अलावा अमरीका को अपनी चेतावनी केंदर से भी जानकारी मिल गए थी चेतावनी गेंद्र अरब शेतर में मिसाईल दागे जाने का निरिक्षन करता है जो मिसाईल दागे जाने से पहले ही सूचना दे देता है। इतनी जानकारी मिलने के बाद अमरीकी सैनिक बंकर में चले गये थे और उन्होंने सैन ले अड़ता खाली कर दिया थे। इराग सरकार से सूचना मिलते ही अमेरिका के सैनिक वक्त रहते सुरक्षित जगह पर पहुँच गये माना जा रहा है कि अगर ये सूचना पहले नहीं मिलती तो बहुत से अमेरिकी सैनिक मारे जाते ऐसी सूरत में जंग शुरू होने से कोई नहीं रोख सकता था हुआ है